Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में class 11 का chapter number 5 complex number and quadratic equations का हम बेसिक एंड उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं complex number की, वो आज हम समझेंगे। ओके, मैंने पूरा नोट बना लिया है, मैं आपको समझाता हुआ चलूँगा और आप समझते हुए चलना। ओके, आप चाहे इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने नोट्स को आप तैयार कर सकते हो। ओके, नाउ पहले सबसे पहले बात करेंगे हम इंट्रोडक्शन एंड प्रॉपर्टीज़। इंट्रोडक्शन ही करेंगे सबसे पहले कि complex number, what is the complex number, complex number क्या होते हैं हमारे। ओके, कोई भी आपसे पूछता है complex number क्या होते हैं, तो आप बोलोगे the complex number is the combination of the real number plus imaginary number. Okay, real number और इमेजिनरी नंबर का जो भी सम होता है वो हमारा complex number होता है। हम complex number को जेड से डिनोट करते हैं, Z is equal to A plus iota B. इसको आई को हम आयोटा रीड करेंगे। Okay, A plus iota B, complex number का फॉर्म ये होता है। ए जो होता है वो आपका रियल नंबर होता है। कोई आपसे बोले रियल जेड क्या होगा, मतलब रियल पार्ट complex number का ए वाला होगा। ओके, जिसके साथ आयोटा लगा होगा वो आपका इमेजिनरी नंबर होगा वी। ओके, नाउ जैसे एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं complex number के example two plus three iota. Okay, इसकी फॉर्म डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपकी हो सकती है, आप बस समझते हुए चलो। One minus under root three iota, okay, ये भी आपका complex number का एग्जाम्पल है। एंड थ्री अपॉन टू माइनस का फोर आयोटा, ये भी एक complex number का आपका एग्जाम्पल है। एंड फोर्थ जो है आपका अंडर रूट थ्री प्लस का अंडर रूट टू आयोटा, ये आपके complex number इस फॉर्म में होते हैं, राइट। आपको याद रखना आयोटा स्क्वायर का जो वैल्यू होता है वो माइनस का वन होता है, और हम iota is equal to under root minus one, under root minus one को हम आयोटा लिखते हैं। ओके, अभी तक हमने रियल नंबर सारे पढ़े हुए हैं नाइन्थ और टेंथ क्लास में। ओके, अब इमेजनरी नंबर हम समझते हैं, इमेजनरी नंबर होता क्या है, जिसके कॉम्बिनेशन से जो हमारा complex number बनता है। ओके, रियल तो हमें पता है all numbers are real number, but what is the imaginary number क्या होते हैं वो जल्दी से आप समझ लीजिए। ओके, इमेजनरी नंबर मैंने आप लिख लिए हैं, विद आपको एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा हम इनको लिखते कैसे। ओके ना, इमेजनरी नंबर, अगर कोई भी नंबर रूट में होता है, ठीक है, उसके साथ माइनस होता है, उसको हम इमेजिनरी नंबर बोलते हैं। इस फॉर्म में आपको दिखाई दे अंडर रूट माइनस का टू, अंडर रूट माइनस का सेवन, अंडर रूट माइनस का फाइव, इनको हम इमेजिनरी नंबर बोलते हैं। तो बोलते थे हम टेंथ में ये इमेजिनरी नंबर है, इसको हम सॉल्व नहीं कर सकते, बट इलेवेंथ क्लास में हम आगे आपको बताएंगे कि इमेजिनरी नंबर को भी सॉल्व किया जा सकता है। ओके, नाउ जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल था अंडर रूट माइनस टू, इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस का one into two. Okay, no problem, right. अब मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने रूट से इनको सेपरेट कर लिया, root minus one into root one. Okay, हमें पता है root under root minus one का जो वैल्यू होता है वो आयोटा होता है, तो under root two iota. Okay, imaginary number हो गया। ओके, ऐसे सॉल्व करने आपको, जैसे अंडर रूट सेवन एक और एग्जाम्पल है माइनस का, अगर रूट में माइनस आता है तो आप इस तरीके से ही सॉल्व करिएगा, माइनस का one into seven. Okay, minus वाला पार्ट अलग लिख लिया रूट में एंड सेवन वाला अलग लिख लिया, ठीक है। अंडर रूट माइनस वन का जो वैल्यू होता है वो आपका होता है आयोटा, तो ये हमारा हो गया under root seven iota. And third example आप अगर वहाँ क्लियर नहीं हुआ तो यहाँ भी आप समझ सकते हो, अंडर रूट माइनस फाइव को हम लिख सकते हैं under root five is equal to under root minus one into five. अभी हमने टर्म सेपरेट कर लेने हैं आपको, under root minus one into under root five, under root माइनस वन का वैल्यू आपका आयोटा होता है, ठीक है, और अंडर रूट फाइव, ये आपके इमेजनरी नंबर हो गए। अब यहाँ पे iota square is equal to minus one का भी हम यहाँ पे यूज़ देखेंगे। आपकी जो फर्स्ट एक्सरसाइज है इलेवंथ क्लास की, इसी पे डिपेंड है। ओके, आज हम इंट्रोडक्शन समझेंगे कंप्लीट, फिर उसके बाद एक्सरसाइज को भी हम अपलोड करते रहेंगे वीडियो का। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब जो आयोटा स्क्वायर का यूज़ है वो आपका है, आपको याद रखना है आयोटा स्क्वायर का जो वैल्यू होता है माइनस वन होता है, ठीक है। अगर कोई आपसे पूछता है आयोटा क्यू का वैल्यू आप बताओ, तो आपको क्या करना है, अगर ऑड में है आपका आयोटा का पावर ऑड में है तो आप उसमें से एक इवन अलग कर लो, आयोटा स्क्वायर लिख ले इंटू आयोटा, एक ऑड वाला आई अलग कर लो, ठीक है। आयोटा स्क्वायर का वैल्यू मुझे पता क्या होता है, माइनस का वन मैंने यहाँ पे रख दिया, माइनस वन इंटू आयोटा, तो क्या हो गया minus iota. And similar another example है आयोटा का पावर फोर, तो आपको इसे क्या लिखना है, आयोटा स्क्वायर में भी हम क्वेश्चन को ब्रेक करने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि मुझे पता है आयोटा स्क्वायर का जो वैल्यू वो माइनस वन होता है। आयोटा की power four is equal to iota square की पावर टू, ओके, आयोटा स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन होता है, ठीक है, माइनस वन का स्क्वायर वन हो गया। नाउ अनदर एग्जाम्पल यहाँ पे आयोटा का पावर थर्टी नाइन, मैंने क्या बोला था अगर ऑड पावर है तो आप क्या कोशिश करोगे इसका एक इवन इसमें से ऑड वाला टर्म अलग कर दो। जैसे ही मैं इसमें से एक ऑड वाला टर्म निकालूंगा, वन आई निकाल दूंगा, तो आयोटा का पावर थर्टी एट रह गया। ओके, आप इवन में ही ब्रेक करना है इसको। आयोटा का पावर थर्टी एट, आयोटा की पावर थर्टी एट को मैं लिख सकता हूँ आयोटा स्क्वायर का पावर नाइनटीन, बिकॉज मुझे पता है आयोटा स्क्वायर का जो वैल्यू होता है वो माइनस का वन होता है, राइट, माइनस का वन की पावर नाइनटीन इंटू आयोटा। ओके, तो इसका वैल्यू आपका आएगा माइनस का आयोटा, क्योंकि ऑड ऑड में पावर है आई, ओके, तो माइनस में आएगा। तो चलिए आगे हम समझते हैं कुछ प्रॉपर्टीज़ की, जो एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन कैसे करते हैं। अब ये आपके आगे properties of complex number. Okay, complex number का हम एडिशन कैसे करते हैं। फर्स्ट एडिशन, मान लो कोई भी दो आपको complex number दे रखे हैं, Z one is equal to two plus three iota and Z two is equal to three plus का फाइव आयोटा। हमें इसको ऐड करना बहुत ही सिंपल तरीका होता है ऐड करने का, Z one plus Z two is equal to दोनों को ऐड करके हमने यहाँ लिख लिया है। ऐड कैसे करेंगे हम, नंबर नंबर वाले नंबर के साथ करेंगे, two plus three five, and imaginary मतलब आई वाले जो भी टर्म रहेंगे उनको एक साथ करना है, three plus five eight iota. Okay, now ऐसे सिमिलर सब्ट्रैक्शन का रहता है, दो आपके complex number है two plus three iota and Z two is equal to three plus का फाइव आयोटा। अब इन दोनों को हमें माइनस करना है, सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे, Z one minus Z two is equal to two, Z one का value two plus three iota minus, जब भी हम माइनस करते हैं तो ब्रैकेट जरूर लगाना आप। ओके, फिर क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, माइनस जब ओपन करते हैं साइन चेंज हो जाते हैं, माइनस का थ्री प्लस का माइनस का five iota. Okay, two minus three minus का वन, आयोटा वाले आयोटा के साथ सॉल्व होंगे, थ्री माइनस फाइव कितना हो गया माइनस का टू आयोटा। तो ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऐसे करते हैं। तो चलिए मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन को भी हम समझ लेते हैं। ये आपका है मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं complex number को। ओके, दो आपके complex number है Z one is equal to two plus three iota and Z two is equal to three plus का फाइव आयोटा। ओके, इन दोनों का हमें मल्टीप्लिकेशन करना है, राइट। हमने दोनों यहाँ पे ब्रैकेट लिख लिए। करेंगे कैसे, फर्स्ट नंबर का पहले थ्री के साथ टू थ्री ज़ा सिक्स, ओके, प्लस टू फाइव ज़ा टेन, टेन आइटा प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन आइटा एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, आई का आई के साथ आइटा स्क्वायर, ठीक है ना। आगे आपका है सिक्स प्लस, देखो सिक्स प्लस आइटा आइटा वाले ऐड कर लिए, ten plus nine nineteen iota and iota square का जो वैल्यू होता है वो आपका माइनस वन होता है, तो ये मेरा हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन। नाउ अब देखो नंबर नंबर आप सॉल्व कर लो, सिक्स माइनस फिफ्टीन हो जाएगा माइनस का नाइन, ओके, प्लस का नाइनटीन आइटा। आपको याद रखना है बस आइटा स्क्वायर का भी वैल्यू आपको यहाँ पे रिप्लेस करना है, iota square is equal to minus one होता है तो माइनस का फिफ्टीन यहाँ से आ जाता है। तो चलिए डिवीजन को भी हम समझ लेते हैं। तो complex number का हम डिवीजन कैसे करते हैं, राइट। यहाँ पे भी मैंने दो एग्जाम्पल लिख रखे हैं, ध्यान से आप जरा समझना। Z one upon Z two हमें निकालना है, जेड वन का वैल्यू मैंने यहाँ पे रख दिया है two plus three iota, okay, upon three plus five iota. जब भी हम complex number को सॉल्व करेंगे डिवीजन तो हमें रेशनलाइजेशन करना है, ये ध्यान रखना है। अगर ये प्लस में है तो माइनस के साथ जाएगा, या माइनस होता तो प्लस के साथ जाएगा डिनोमिनेटर, ओके ना। वही हमने यहाँ पर रेशनलाइजेशन कर लिया है। फिर वही सिंपल सी कैलकुलेशन आपकी रहेगी, बस आपको आइटा स्क्वायर का वैल्यू याद रखना है, वही यहाँ पे रिप्लेस करना है। अब देखो टू का थ्री के साथ सिक्स एंड टू का फाइव के साथ माइनस का टेन आइटा, थ्री थ्री ज़ा नाइन आइटा एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस का फिफ्टीन आइटा स्क्वायर। अब नीचे आपका प्रॉपर्टी बन गया ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ए आपका नाइन का स्क्वायर, सॉरी थ्री का स्क्वायर, ओके, ये आपका थ्री है, आप यहाँ पे नाइन थ्री कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है, थ्री का स्क्वायर होगा यहाँ पे, ठीक है, थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया आपका, and five five twenty five iota square, और ये आपका नाइन आएगा यहाँ पे, सॉरी गलत हो गया, नाइन प्लस फिफ्टीन आप ऐड कर लेना, आपका हो जाएगा थर्टी फोर, ओके ना। ऐसे न्यूमरेटर को आप ऐड करना आइटा वाले आइटा के साथ, nine plus nine plus minus का टेन माइनस का आइटा, फिफ्टीन आइटा स्क्वायर का वैल्यू, आइटा स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है माइनस का वन, तो प्लस का फिफ्टीन हो गया, fifteen plus six twenty one minus का आइटा। तो ये आपका ऐसे डिवीजन करना है आपको। तो चलिए और प्रॉपर्टीज़ की रह गई, Additive Inverse और Multiplicative Inverse कैसे निकालते हैं, ओके। यहाँ पे आपको स्क्रीन पे आपको तीनों प्रॉपर्टी दिखाई दे रही होंगी, Additive Inverse एंड Modulus कैसे निकालते हैं complex number का, एंड Conjugate कैसे निकालते हैं, ठीक है। Additive Inverse बहुत ही सिंपल है, करना क्या होता है, जो भी complex number आपको गिवन है उसके आगे आप बस माइनस का साइन लगा दो तो वो आपका Additive Inverse हो जाएगा। माइनस ओपन करके लिख दीजिएगा, माइनस का थ्री और माइनस का टू आइटा, ओके ना। Modulus कैसे निकालते हैं किसी भी complex number का, तो कोई भी complex number आपका होता है z plus a iota v के फॉर्म में, तो Modulus को हम मॉड जेड से या फिर आर से भी डिनोट करते हैं। R is equal to a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, जो भी complex number ए और बी रहेंगे उनका स्क्वायर रूट में लिखना है। एग्जाम्पल के लिए z is equal to two plus का फाइव आइटा, ओके, टू का स्क्वायर यहाँ लिखना है प्लस फाइव का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, दोनों को जब आप ऐड करोगे तो आपका आएगा ट्वेंटी नाइन। अनदर एग्जाम्पल आपका है नेगेटिव के लिए मैंने लिख रखा है, ठीक है, ऊपर वाला जो प्लस के लिए था।
Z is equal to two minus का थ्री आइटा हो गया, टू का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर एंड माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, दोनों को ऐड करोगे तो आपका आएगा थर्टीन। तो ऐसे हम इसका मॉडुलस निकालते हैं। अब कंजुगेट की बात करते हैं। किसी भी complex number का कंजुगेट हमें करना है तो करना क्या होता है, कोई भी एग्जाम्पल है जैसे z प्लस ए आइटा बी, ठीक है, हमें complex number को z से डिनोट करते हैं, ठीक है, इसका हमें कंजुगेट निकालना है। बस आपको आइटा के आगे माइनस वाला लगा दो, अगर ये प्लस में है तो यहाँ माइनस, यहाँ माइनस है तो ये प्लस। कंजुगेट को हम z के ऊपर बार से डिनोट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैंने लिख रखा है एक number z is equal to three plus iota, हमें इसका कंजुगेट निकालना है। कैसे लिखेंगे, z bar is equal to three plus है तो माइनस का आइटा, अगर यह माइनस होता तो प्लस का आइटा लिखते हैं, ठीक है। अब इसका लास्ट प्रॉपर्टी आपका रह गया है Multiplicative Inverse, ओके, उसको भी आप देख लीजिए, फिर हमारा बेसिक कंप्लीट हो जाएगा। Multiplicative inverse of complex number कैसे निकालते हैं, हम डिनोट करते हैं जेड इनवर्स से। Z inverse is equal to one upon Z. आप एग्जाम्पल के लिए आपका कोई भी एक complex number है z is equal to two plus three iota, ठीक है, हमें इसका Multiplicative Inverse निकालना है तो कैसे लिखेंगे, z inverse is equal to one upon z, z की वैल्यू कितनी है, टू प्लस थ्री आइटा। अब यहाँ से सिंपल वही रेशनलाइजेशन आपको करना है, डिनोमिनेटर का प्लस में है तो ऊपर नीचे माइनस में जाएगा, ठीक है, वन का इसके साथ करेंगे तो सेम नंबर आएगा, नीचे आपका आइडेंटिटी बन चुका है आपका A square minus B square का, टू का स्क्वायर माइनस थ्री आइटा का स्क्वायर, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर हो गया, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन आइटा का square iota square, iota square का वैल्यू जो होता है वो होता है माइनस का वन, ठीक है, जब हम माइनस का वन यहाँ पे रख देंगे तो प्लस का नाइन हो जाएगा, आइटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, माइनस वन जब हम पुट कर देंगे तो ये प्लस का नाइन हो जाएगा, इज इक्वल टू सेम यही आपका आंसर है। तो ये हमारा बेसिक था जो कंप्लीट हो चुका है complex number का जो इंट्रोडक्शन था। इसके बाद हम एक्सरसाइज की वीडियो भी अपलोड करेंगे। And thank you, wait for the next video.